Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे European cricket league T10 match की, जो कि मैच होने वाला है यहाँ से MAL VS HBSC Kreenhot के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में लेके जा सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहने वाला है, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार और लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं एक बार के कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर कर लेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट कवर करने वाला है। उसके साथ साथ जो अच्छी मैचेस आने वाली है और बहुत सारी अच्छी टूर्नामेंट शुरू होने वाली है, सारे मैचेस के वीडियो आपको मिल जाए, ऑफिशियल स्टेट्स मिल जाए और यहाँ से प्लेयर एनालिसिस मिल जाए। तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और यहाँ से मेरी फाइनल टीम के लिए आप टेलीग्राम से जुड़ सकते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी मैंने लिंक अटैच कर दिया। इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो आप टेलीग्राम में जाकर सर्च भी कर सकते हो FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली उसे ज्वाइन कर लेना, क्योंकि यार फाइनल अपडेट और फाइनल मेरी स्मॉल लीग की टीम आपको वहीं पर मिलेगी। तो आइए चलिए बात करते हैं इस मैच के। तो ये मैच दोपहर में तीन बजकर तीस मिनट पर कर्टमा ओवल मलंगा स्पेन में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात करें तो यहाँ से बैट्समैन और बॉलर्स दोनों को हेल्प मिल सकती है, क्योंकि यार ये जो पिच रहता है ना यहाँ से वो आर्टिफिशियल पिच रहता है, यानी कि और रबर वो, वो सबसे मिला के एकदम सपाट पिच रहता है। तो यहाँ से दोनों को यहाँ से अच्छा करने का एडवांटेज मिलता है। एवरेज स्कोर की बात करें तो 110 के आसपास स्कोर बनता हुआ आपको दिख सकता है। तो आइए चलिए बात करते हैं टीम मालो की। टीम मालो ने कल दो मैच खेले थे। मियाँ शाहिद दोनों ही मैच के अंदर ओपनिंग किया और दोनों ही मैच के अंदर सिर्फ एक एक रन का स्कोर किया था। वैसे ओवरऑल रिकॉर्ड्स उनके ठीक ठाक है, चौदह मैचेस के अंदर दो सौ पैंतालीस रन है, अठारह पॉइंट चौरासी के एवरेज है और यहाँ से बारह विकेट्स हैं। तो ओवर्स तो करवाए नहीं, लेकिन कभी भी ये ओवर्स करवा सकते हैं। राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाज है, कभी भी ओवर्स करवा सकते हैं, तो इनको थोड़ा सा आप नोटिस करके, करके रखिएगा। हो सकता है आज की मैच के अंदर ज़्यादातर जनता उनको लेके ना आए, लेकिन डिफरेंशियल चॉइस पर एक अच्छी पिक बन सकती है। उमर फारूक इतने इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे, क्योंकि दोनों ही मैचेस के अंदर इतना कुछ खास परफॉर्मेंस दिया नहीं और वैसे भी रिकॉर्ड्स भी इतने कुछ खास नहीं, पांच मैचेस के अंदर 56 रन है, तो रिस्क के तौर पर ही इनको लीजिएगा, डिफरेंशियल चॉइस पर ही लेना है, क्योंकि काफ़ी रिस्की प्लेयर हो सकते हैं। आमिर जायब तो इनके बारे में मैंने लास्ट मैच में ही बोला था, वो जीरो पे पहले मैच में आउट हो गए, तभी मैंने दूसरी मैच के अंदर उनको ग्रैंड लीग के लिए एक अच्छी पिक बोला था और यहाँ से उनको कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए भी बोला था। आप देख सकते हो सोलह रन किए थे बैटिंग से और दो विकेट निकाल दिए थे, तो काफ़ी अच्छा प्लेयर है, राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाजी करवा लेता है, हर एक मैचेस के अंदर लगभग पूरी ओवर करवाता हुआ नजर आएगा और बैटिंग से भी आपको अच्छा खासा रन करता हुआ नजर आ सकता है। यहाँ से आमिर जैब को एज ए प्लेयर जरूर ट्राई करना है। सैयद मैसुम चौदह मैचेस के अंदर 116 रन है, दस की एवरेज है, सात विकेट्स है। राइट आर्म फास्ट गेंदबाजी करवा लेते हैं, डेथ ओवर्स में एक आधी गेंदबाजी जरूर कर सकते हैं। ओवरऑल पूरी ओवर्स करवाना चाहिए, लेकिन ओवर्स पूरी करवाने नहीं है तो इनको भी थोड़ा सा डिफरेंशियल चॉइस पर ही हम लेंगे, क्योंकि थोड़े से रिस्की हो सकते हैं हमारे लिए। बाकी फिर भी अगर कोई अच्छी चॉइस ना मिले तो इनको जरूर ट्राई कर सकते हो। नजम शहजाद तो वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले, इवन कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए एक अच्छी चॉइस है नजम शहजाद, इनको जरूर ट्राई करना है। राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाजी करवा लेते हैं, डेथ ओवर्स में एक आधी गेंदबाजी कर सकते हैं। वैसे ओवरऑल रिकॉर्ड्स भी उनके काफ़ी अच्छे हैं और दोनों ही मैचेस के अंदर इस पूरी टीम के तरफ से सबसे अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ से नजम शहजाद ने ही दिया है। दोनों ही मैचेस के अंदर सबसे हाईएस्ट स्कोर उनका ही रहा है। तो हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट रहने वाले इस टीम से नजम शहजाद। यहाँ से एम असीम सरवर की बात करें तो दोनों ही मैचेस के अंदर सिर्फ एक एक कोच की गेंदबाजी की है, विकेट्स उनको नहीं मिला, लेकिन ओवरऑल रिकॉर्ड्स भी उतने कुछ खास नहीं। तीन मैच के अंदर जीरो विकेट है, तीन ओवर्स की गेंदबाजी की हुई है और फोर्टी थ्री रन किए हुए। तो ये ज़्यादा रिस्की हो सकते हैं। राइट आर्म स्पिन गेंदबाजी करवा ले, सॉरी लेफ्ट आर्म स्पिन गेंदबाजी करवा लेते हैं, लेफ्ट हैंडेड बैटिंग करवा लेते हैं, लेकिन इतना अच्छा कुछ परफॉर्मेंस दिया नहीं। तो देख लेते हैं, अगर कोई अच्छी चॉइस ना मिले तभी ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि दोनों ही मैचेस के अंदर एक एक ओवर्स की गेंदबाजी तो की है, तो लगभग हर एक मैचेस के अंदर एक आधी ओवर्स करते हुए नजर आएंगे। आमिर अकरम ने लास्ट मैच के अंदर बारह रन का स्कोर किया था। पंद्रह मैचेस के अंदर वैसे ओवरऑल उनके फिफ्टी सिक्स रन है, इतने कुछ खास है नहीं, लेकिन कल ज़्यादातर जनता उनको लेके आ रही थी, एट्टी फाइव परसेंटेज उनका सिलेक्शन था और काफ़ी सारी जनता उनको कैप्टनशिप भी बना के आ रही थी। तो ये चीज़ होता है, हम, हमने हमारी टीम में उनको लिया भी नहीं था। तो ये कुछ होता है कि जब आप स्टेटिकल के हिसाब से उनको टीम बनाते हो तब आमिर अकरम इतने इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे। Right arm right arm medium गेंदबाजी करवा सकते हैं, लेकिन दोनों ही मैचेस के अंदर अभी तक तो ओवर्स की नहीं, और वैसे ओवरऑल रिकॉर्ड्स में भी उनके कहीं पर भी बॉलिंग के आंकड़े नहीं हैं। तो जुल्फिकार शाह ने चौदह मैचेस के अंदर बारह विकेट निकाले हुए, लेकिन लास्ट मैच के अंदर उन्होंने भी ओवर्स नहीं की। तो हो सकता है ये बंदा ओवर्स करवा सकता है, अच्छी पिक हो सकता है Zulfikar Shah. Right arm slow गेंदबाजी करवा लेता है और यहाँ से विकेट ओवर्स करवाएगा तो एक आधी विकेट जरूर चटका सकता है। वैसे अब बैटिंग से भी काफ़ी नीचे आया था तो हो रिस्की हो सकता है हमारे लिए, लेकिन डिफरेंशियल चॉइस पर एक अच्छी पिक हो सकता है। बाकी जयेश पोपट इतने इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे। असद महमूद ने भी इतना कुछ खास किया नहीं, लेकिन लास्ट मैच के अंदर एक ओवर्स जरूर की थी, तो थोड़ा सा डिफरेंशियल चॉइस पर इनको ट्राई करना हो तो कर सकते हो। बाकी स्मॉल लीग में मैं इनको प्रीफर नहीं करता। गोंडल काफ़ी अच्छे बॉलर्स है और काफ़ी अच्छी गेंदबाजी की थी, हालांकि दोनों ही मैचेस के अंदर उनको विकेट नहीं मिली, लेकिन फिर भी एक बार मैं उनको जरूर ट्राई करूंगा अपनी टीम के अंदर, क्योंकि बॉलर्स मुझे काफ़ी अच्छे लगे, तो इनको अपनी टीम के अंदर जरूर लेके जाना है। बेंच की बात करें तो ऐसे साइम अली वाले ऐसे कॉनराड ग्रीनशील्ड, तो ग्रीनशील्ड अगर खेलते हैं तो अच्छी पिक होने वाले, बाकी और कुछ अच्छी जो भी प्लेयर खेलेगा उनके स्टेट्स में आपको टेलीग्राम में जरूर प्रोवाइड करवा दूंगा। तो आइए चलिए बात करते हैं ऐसे team H B C Crane Holt के बीच में, तो वो भी कल दो मैच खेल के आ गई। यहाँ से तोबियस वी सी दोनों ही मैचेस के अंदर धमाकेदार परफॉर्मेंस दे, देते हुए आ रहे हैं, फोर्टी सिक्स और यहाँ से फिफ्टी एट की है। वैसे ओवरऑल भी रिकॉर्ड्स इकतीस मैचेस के अंदर चार सौ छन्नू रन है, तो इनको इस टीम के इस मैच के अंदर आप कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के तौर पर जरूर ट्राई कर सकते हो। और वैसे भी ज़्यादातर जनता इनको ही बना के आएगी, तो ये एक अच्छी पिक हो सकती है तोबियस वीसी। यहाँ से तायो वाल <clears throat> वालब्रो, तो नौ मैचेस के अंदर तीन सौ अठारह रन है, पैंतीस की एवरेज है। दोनों ही मैचेस के अंदर ग्यारह और बारह रन किए, लेकिन एक बड़ा परफॉर्मेंस इनकी तरफ से आना बाकी है, तो इनको जरूर अपनी रडार में रखना है। टायो वालब्रो इंपॉर्टेंट पिक है, इनको जरूर ट्राई करना है, क्योंकि कभी भी ये बड़ा स्कोर कर सकते हैं और ऑफ स्पिन गेंदबाजी भी करवा सकते हैं, तो कभी भी ओवर्स करते हुए भी नजर आ सकते हैं। अदल अहमद पहली मैच के अंदर परफॉर्मेंस करने का मौका नहीं मिला क्योंकि काफ़ी नीचे नाम था उनका, और दूसरी मैच के अंदर सोलह रन किए, वन डाउन खेले, एक ओवर्स की गेंदबाजी की जहां पर विकेट नहीं मिला, लेकिन एक अच्छी पिक बन गई हमारे लिए। तो एज ए प्लेयर अच्छी पिक बनते हैं क्योंकि ओवर्स की, और यहाँ से वन डाउन भी है। वैसे ओवरऑल रिकॉर्ड तो इतने कुछ खास नहीं, तीन मैच के अंदर सिर्फ दो रन ही है, लेकिन फिर भी अच्छी पिक यहाँ से ट्राई जरूर कर सकते हैं। जूलियन डी में वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले इस टीम के अंदर से दोनों ही मैचेस के अंदर विकेट निकालते हुए आ रहे हैं, पूरी ओवर्स करवा रहे हैं और वैसे ओवरऑल रिकॉर्ड भी काफ़ी अच्छे हैं तो उनको जरूर ट्राई करना है। फ्रेडी विंक इंपॉर्टेंट, यहाँ से नवजीत सिंह को इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, ये इन दोनों को ही आप ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई कर सकते हैं। यहाँ से नवजीत सिंह और यहाँ से रिसन मिसोन, सॉरी हाँ ऋषि मिसोन। बाकी <clears throat> Manjinder Singh very important pick, captainship और वाइस कैप्टनशिप के लिए अच्छी चॉइस है। बैटिंग से कभी भी ऊपर आ सकते हैं और अच्छा स्कोर भी कर सकते हैं। इवन हर एक मैच के अंदर पूरी ओवर्स करवाएंगे, विकेट्स भी चटका सकते हैं। लास्ट मैच में भी हमारे वाइस कैप्टन से कैप्टन थे, जहां पर दो विकेट उन्होंने निकाली थी और अच्छी पिक बन गए थे। स्टीफन विंक ने भी लास्ट मैच के अंदर दो ओवर्स की गेंदबाजी की, विकेट नहीं मिला, लेकिन पहली मैच के अंदर एक विकेट मिला था और वैसे ओवरऑल रिकॉर्ड भी काफ़ी अच्छे। राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाजी करवा लेते, डेथ ओवर्स में भी एक आधी गेंदबाजी करवा सकते, तो इनको जरूर ट्राई करना है यहाँ से स्टीफन विंक को। बाकी <clears throat> वान डेनराड इतने कुछ खास रिकॉर्ड्स भी नहीं है और बैटिंग से काफ़ी नीचे आते हैं और ओवर्स पूरी की नहीं है अभी तक, एक, एक, एक मैच खेले जहाँ पर ओवर्स नहीं की थी, तो इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे। बाकी ओ सॉरी बोडेनजिक इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। दोनों ही मैचेस के अंदर विकेट निकालते हुए आ रहे हैं, वैसे ओवरऑल रिकॉर्ड में उनके काफ़ी अच्छे हैं। तो ये सारे प्लेयर्स के स्टेट्स आपके सामने और यहाँ से बेंच में से अगर कोई खेलेगा तो इनके स्टेट्स में आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करवा दूंगा, तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलेगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और मेरी फाइनल टीम आपको वहीं पर मिलेगी। तो आइए चलिए देख लेते हैं हमारी फैंटेसी टीम कौन सी रहने वाले, कौन से प्लेयर को मिलेगा जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन में तो यहाँ से टी बी सी हमारी सिटी पिक रहने वाले हैं। उमर फारूक ओपनिंग करवा रहे हैं, लेकिन इतना कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है, तो इनको डिफरेंशियल चॉइस पर ट्राई कर सकते हो। बैटिंग सेक्शन में यहाँ से एस विंक है, टी वालब्रू, ए जाइब और यहाँ से एम शाहिद को पिक किया हुआ है। एम शाहिद को ना लेना हो आपको तो एम शाहिद की जगह पर आप यहाँ से इकराम को भी ले सकते हो, लेकिन इकराम ने काफ़ी नीचे बैटिंग की थी और एम शाहिद जो है ओपनिंग करवाते हैं, तो यहाँ से इसके लिए मैंने यहाँ एम शाहिद को पिक किया हुआ है। ऑलराउंडर सेक्शन में सिर्फ एक ही रहेगा हमारे साथ एम सिंह। बाकी ए शहजाद का, ए अहमद काफ़ी अच्छी पिक है, एक ओवर्स भी की थी, वन डाउन बैटिंग की भी किया था, तो इनको डिफरेंशियल चॉइस पर जरूर ट्राई करना है। यहाँ से ए मेसन, ए मेसन भी डिफरेंशियल चॉइस पर अच्छे पिक बन सकते हैं। बाकी यहाँ से जेडी में यहाँ से बॉर्डन चिक, यहाँ से एफ फिंक, मोहम्मद अदनान गोंडल, तेरह परसेंटेज सिलेक्शन है, लेकिन बंदा काफ़ी ज़बरदस्त गेंदबाजी करवाता है और कभी भी दो चार विकेट एक साथ में लेता हुआ नजर आ सकता है, इसके लिए मैंने इनको लिया हुआ है। बाकी नजम शहजाद तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट पिक है ही। तो कुछ इस तरह से टीम रहेगी। कैप्टन मैंने यहाँ से थोड़े से रिस्की जाते हुए यहाँ से नजम शहजाद को दिया, क्योंकि दोनों ही मैचेस के अंदर स्कोर भी अच्छा किया है और ओवर्स भी पूरी कर रहे हैं, तो यहाँ से नजम शहजाद कैप्टन रहेंगे। वाइस कैप्टनशिप जैसे एम सिंह रहेंगे। सेफ जाना हो तो यहाँ से कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप टी वी सी रहने वाले हैं। ये आपको ध्यान में रख के चलना है, क्योंकि सबके कैप्टन और वाइस कैप्टन आपको यहाँ से टी वी सी मिलने वाले हैं। तो कुछ इस तरह से टीम रह सकती है, लेकिन याद रहे ये डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको मिलेगी टेलीग्राम में फाइनल लाइनअप के बाद। तो फाइनल लाइनअप के बाद फाइनल टीम के लिए सिंपली टेलीग्राम से जुड़ जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने ऑलरेडी लिंक अटैच कर दिया है, इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाकर सर्च भी कर सकते हो, FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली उसे ज्वाइन कर लेना, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर मिलेगी। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कर सकते हो। बाकी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आगे आने वाले और अच्छे मैसेज के वीडियो आपको जल्दी से जल्दी इसी चैनल पर मिल जाए। तो पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी विनिंग करते रहो। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए सरप्राइजली वीडियो के साथ, एक नई टूर्नामेंट के साथ और इसी टूर्नामेंट के एक नए वीडियो के साथ। तो तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।